पर यूट्यूब पर विडियो कैसे देखते हैं तो फिर ये विडियो देखते रहें नमस्ते मेरा नाम एखता है कई बार आप स्मार्टफोन पर यूट्यूब विडियो देखना चाहते हैं 3G या 4G कनेक्शन भी होता है लेकिन इंटरनेट कनेक्शन इतना खराब होता है कि बस विडियो बफर ही होते रहता है और विडियो देखने की कोशिश में शाम हो जाती है काश विडियो आफलाइन देख पाते कई बार आप ऐसी जगा में होते हैं जहां वाइफाई इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड तो बहुत तेज होती है और वाइफाई फ्री भी होता है लेकिन वीडियो देखने की फुरसत या समय ही नहीं होता अगर वीडियो को अभी मोबाईल में डाल कर बाद में आराम से घर पर फुरसत में देख पाते तो कितना बढ़िया होता कभी कभी आप कैफे या रेस्टरों में होते हैं जहां तेज और फ्री वाइफाई कनेक्शन उपलब्ध होता है पर आप दोस्तों या परिवार के साथ होते हैं बिजी होते हैं क्या कोई तरीका है जिससे आप अभी यूट्यूब वीडियो को अपने फोन में डाल सकें और बाद में अपने खाली समय में या छुट्टी पर आराम से वो सारे वीडियो देख सकें चाहे बाद में तेज इंटरनेट कनेक्शन हो या नहीं अगर आप बिना इंटरनेट कनेक्शन के यूट्यूब वीडियो ओफलाइन देखना चाहते हैं तो आपको चाहिए एक स्मार्टफोन जिसमें एंड्रोइड या आई ओएस ओपरेटिंग सिस्टम हो यूट्यूब की मोबाइल आप और ओफलाइन सेफ करने के लिए एक इंटरनेट कनेक्शन आएए सीख लेते हैं कि मोबाइल पर यूट्यूब वीडियो ओफलाइन कैसे देखा जा सकता है सबसे पहले आपके स्मार्टफोन में यूट्यूब की अप्लिकेशन इंस्टॉल होनी चाहिए अकसर ये स्मार्टफोन में पहले से होती है लेकिन आपको प्ले स्टोर में जाकर या आपल आप स्टोर में जाकर ये सुनिश्चित करना है कि YouTube की app updated है क्योंकि ये एक feature है जो अभी अभी Google ने release किया है यहाँ देखिए ये मेरी YouTube की app है जो मैंने पहले से install करके रखी है इस पर click किया अगर आपने इसे update नहीं किया है तो यहाँ पर एक update का बटन आ जाएगा और आप इसकी latest version को अपने smartphone में download कर लीजे और फिर उसे install करके open के बटन पर click कर दीजे ये देखिए ये मेरी YouTube की app खुल गई अब अगर कोई वीडियो देखना हो तो कैसे देखेंगे देखिए यहाँ पर उपर search का बटन है इस पर click कर देते हैं और कोई वीडियो खोज लेते हैं जैसे की मैं क्या कैसे का कोई वीडियो खोज लेती हूं यहाँ पर कोई वीडियो देख लेती हूं जैसे की जैसे की यह है how to make a free website इस पर click कर दिया अब देखिए ये वीडियो जो है ये खुल गया और ये चल पड़ा है अगर आप इस वीडियो को offline mode में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए ये like और dislike के साथ में एक arrow सी बनी है यहाँ पर ये जो arrow है ये offline mode में देखने में मदद करती है चलिये हम इस पर click कर देते हैं और अब एक डबासा खुल गया आप यहाँ पर चुन सकते हैं कि आपको वीडियो नॉर्मल चाहिए या फिर HD यहाँ पर देखिए नॉर्मल जो है उसकी रेजलूशन कम होती है लेकिन उसका फाइल साइज भी छोटा होता है और HD जो है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का वीडियो होता है लेकिन उसका जो साइज है वो लगभग इससे चार गुना बड़ा है इसलिए अब आपे डिपेंड करता है कि आप अपने फोन की मेमरी में एक बड़ी वीडियो फाइल को डालना चाहते हैं या नहीं फिलहाल मैं नॉर्मल पर क्लिक करने वाली हूँ और फिर यहाँ पर एक डबबा है जहां लिखा है रिमेंबर माई सेटिंग्स उस पर क्लिक कर देती हूँ अब यूट्यूब याद रखेगा और अगली बार जब मैं वीडियो को ओफलाइन मोड में डालने की कोशिश करूँगी तो वो अपने आप उसे नॉर्मल मोड में ओफलाइन में डाल देगा चलिए अब हम ओके के बटन पर क्लिक कर देते हैं यह देखिए यहां आप देख सकते हैं कि यह जो वीडियो है यह ओफलाइन मोड में डाला जा रहा है आपको यहां पर इसकी प्रोग्रस दिख रही है आप देख सकते हैं यहां पर एक नीले रंग की डंडी सी है और जब यह पूरा का पूरा वीडियो ओफलाइन मोड में मोबाइल में सेव हो जाएगा तो यह गहरे नीले रंग का या डाक ब्लू हो जाएगा क्यूंकि यह फाइल बहुत बड़ी है क्यूंकि यह वीडियो 15 मिनिट से लंबा है इसलिए इसमें थोड़ा समय लग रहा है यह यह देख करते हैं अब हम इसे pause कर देते हैं और हम बाहर जाते हैं इधर गए ऊपर जो है menu है उस पर क्लिक किया और आप यहां देख सकते हैं कि यहां पर यह offline आ गया है इस पर हम क्लिक करते हैं और यह आपके सारे वो वीडियो है जो आपने offline mode में डाल दिये हैं आप चाहे तो इन्हें बाद में बिना इंटरनेट के भी देख सकते हैं अब वो कैसे देखेंगे? पहले मैं इसे हटा देती हूँ ये देखें उपर गए ये वाइफाइ कनेक्शन को मैं आफ कर देती हूँ और यहाँ पर ये मोबाइल देटा है मोबाइल देटा को भी आफ कर दिया तो अब नो इन्टरनेट कनेक्शन अवेलेबल बोल रहा है यानि कि हम इन्टरनेट से कनेक्टिड नहीं है चलिए अब हम ये वापस इधर गए और ये दो आफ लाइन वीडियोज है अब कोशिश करते हैं इनको चलाने की इस पर क्लिक किया और ये देखिए ये वीडियो जो है ये अपने आप चल पड़ा हम इन्टरनेट से कनेक्टिड नहीं है लेकिन ये वीडियो हम यूट्यूब पर अपने स्मार्टफोन पर आफ लाइन मोड में देख पा रहे हैं चलिए इसको मैं पॉज कर देती हूँ जाने से पहले दो बाते पहली ये कि ये ओफलाइन वीडियो आप 48 घंटे तक या दो दिन तक अपने मोबाइल में ओफलाइन देख सकते हैं और दूसरी कि ये फीचर अभी सिर्फ इंडिया, इंडोनीशिया और फिलिपीन्स में उपलाब्ध है गूगल ने इसे सिर्फ तीन देशों में अभी रिलीज किया है आप आपने सीख लिया है कि यूट्यूब वीडियो को स्मार्टफोन पर आफलाइन कैसे देखते हैं वीडियो पसंद आया तो यूट्यूब पर लाइक का बटन जरूर दबाईए और शेर करना मत भूलिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके नए वीडियो की जानकारी लगातार प्राप्त कर सकते हैं क्या कैसे देखते रहिए और सीखते रहिए धन्यवाद